काली गर्दन हो या फिर हाथ पैर पे काले दाग धब्बे हो, सारे के सारे दाग धब्बे निकालने का देसी तरीका मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ घर की चीजें यूज करनी है, बिना केमिकल के पांच मिनट में इंस्टेंट रिजल्ट मिलने वाला है। लाइव रिजल्ट मैं आपको दिखाने वाली हूँ। साथ ही में अगर आपका स्किन टोन थोड़ा डार्क है तो उसको ग्लोइंग बनाने के लिए भी आप ये यूज कर सकते हो। साथ ही में अगर आपको अनचाहे बाल हटाने हैं, हाथ पैर के ऊपर मैनिक्योर पेडिक्योर करना है तो वो भी फ्री में होने वाला है। साथ ही में अभी तेज धूप के होने की वजह से ना बहुत ज़्यादा स्किन टैनिंग हो जाती है, वो भी स्किन टैनिंग हटाने के लिए हमें ये बहुत ज़्यादा कारगर रहेगा। साथ ही में आप देखिए हाथ पैर के ऊपर इस तरीके से काले दाग धब्बे हो जाते हैं, घुटनों के ऊपर भी, कोहनी के ऊपर भी, तो इसे भी हम साफ कर सकते हैं। मिनटों में आपको रिजल्ट मिलने वाला है। तो बस वीडियो को ध्यान से देखिए, पूरा देखिए, जिससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और पूरा वीडियो देखने के बाद पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए देखते हैं इसमें हमें क्या क्या चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने कटोरी ली है और कटोरी के अंदर यहाँ पे हमें लेना है थोड़ा सा बेसन का आटा और इसमें हमें मिलाना है थोड़ा सा खाने वाला सोडा। यहाँ पे आपको बेकिंग पाउडर का बिल्कुल यूज़ नहीं करना है या फिर इनो का, खाने वाला सोडा ही यूज़ कीजिए आधे चम्मच के करीब, और थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए। और हमें लेना है यहाँ पे थोड़ा सा हनी। हनी ऑप्शनल है, यहाँ पे अगर आप इसे नहीं डालना चाहते हो तो स्किप भी कर सकते हो। और बिल्कुल फ्री की चीज़ें हम घर की यूज़ करेंगे, जिससे कि हमारा एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा। यहाँ पे हमें थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर यूज़ करना है, बिल्कुल थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और ये बिल्कुल नेचुरल है, इसमें हम कोई भी चीज़ केमिकल ऐसे ऐड नहीं करेंगे, जिससे कि आप हर स्किन टोन के लिए, हर स्किन के लिए यूज़ कर सकते हो, कोई भी एलर्जी या रैशेस नहीं होंगे। आप छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक भी इसका यूज़ कर पाओगे। थोड़ा सा हमें शैम्पू लेना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है नींबू। तो नींबू का रस हमें इसमें डालना है और अगर आपके पास नींबू नहीं है तो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो दही का। दही खट्टा होना चाहिए, बस दही एक चम्मच डाल दीजिए और इस तरीके से मिक्स कर दीजिए। तो इसमें हमने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है, तो इस बात का ध्यान रखिए, पानी बिल्कुल नहीं डालना है। अगर ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा दही डाल दीजिए या फिर नींबू का रस थोड़ा डाल दीजिए। पानी के अलावा आप रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा डाल दीजिए। बाकी इसमें देखिए नींबू का रस डालने के बाद पानी डालने की या कोई और चीज़ डालने की ज़रूरत ही नहीं है। बिल्कुल ये फाइन पेस्ट बन चुका है और इस तरीके से हमें अच्छे से मिक्स इसे करना है, बिल्कुल भी गुठलियाँ इसमें नहीं रहनी चाहिए। बिल्कुल ये जो हमने बनाया ना पेस्ट, आप देखोगे चमत्कारी पेस्ट की तरह काम करता है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे कब कहाँ यूज़ करना है, क्योंकि सबसे ज़रूरी है इसे आप कहाँ कैसे यूज़ करते हो। तो अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसी यूज़फुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो देखिए यहाँ पे काली जो गर्दन हुई है ना, बहुत लोगों की ये प्रॉब्लम है, बहुत लोगों के नेक के ऊपर आपने ये दाग देखा होगा, किसी के कम होता है किसी के ज़्यादा होता है, पर अगर आप इसे साफ नहीं करते हो, एक तो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता है, साथ ही में कितना भी रगड़ो कितना भी साबुन लगाओ फिर भी नहीं निकलता, क्योंकि ये मैल नहीं होता, ये दाग होता है। तो इसे साफ करने के लिए देखिए हमें क्या करना है, पहले आप ना ये जो जहाँ भी दाग है उसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए, सुखा लीजिए। उसके बाद यहाँ पे हमें लेना है ये पेस्ट और इस तरीके से लगाना है। जहाँ भी दाग है वहाँ आप लगा सकते हो। जैसे कि मैंने कहा घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके भी ऊपर गर्दन के इस तरीके से दाग हो जाता है, जैसे मेरे बेटे के गर्दन के ऊपर हुआ था, तो इस तरीके से आप इसे क्लीन कर सकते हो। तो बस यहाँ पे लगाना है आपको इस तरीके से। और अगर आपके नेक के ऊपर या हाथ पैर के ऊपर दाग नहीं है फिर भी आप इसे लगा सकते हो। जैसे कि आपकी स्किन थोड़ा सा कलर दबा हुआ है तो उसको ग्लोइंग बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, या फिर ये फेस पैक की तरह ही काम करता है और साथ ही में ये टैनिंग भी हटाता है। और आपका अगर पैर और हाथ के ऊपर लगाते हो तो आपका मैनिक्योर पेडिक्योर भी हो जाएगा। वो कैसे करना है वो भी आपको मैं आगे दिखाने वाली हूँ। तो देखिए इस तरीके से पहले तो हमें इसे लगाना है दाग के ऊपर और इसे छोड़ना है पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के लिए बिल्कुल आप इसे छोड़ दीजिए। उसके बाद देखिए ये हनी इसमें हमने डाला हुआ है तो ये ड्राई नहीं होता है। अगर हनी नहीं है तो ये ड्राई हो जाएगा पूरा। तो थोड़ा सा हाथ गीला करके इस तरीके से आप मसाज करते हुए इसे क्लीन कीजिए। बिल्कुल भी रगड़ने की ज़रूरत नहीं, स्क्रबर की ज़रूरत नहीं है, हाथों से आप कर सकते हो या फिर नींबू हमने निचोड़ के जो लिया था ना उसका भी छिलका इस तरीके से रगड़ने के लिए हल्का सा यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे बस थोड़ा सा पानी का हाथ लेके मैं थोड़ा सा साफ कर रही हूँ। इसके बाद यहाँ पे मैं इसे टिश्यू पेपर से आपको क्लीन करके भी दिखाऊंगी। बिल्कुल भी वीडियो में कट नहीं है, आप देख सकते हो, एडिट नहीं किया हुआ है। आप देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आया है। कितनी ज़्यादा ब्लैक नेक हो गई थी, दाग हो गया था पूरा, एक लाइन बन गई थी बड़ी सी, वो सारी की सारी ख़त्म हो चुकी है। बस इसे आप किसी भी गीले कपड़े से साफ़ कीजिए या फिर साफ़ पानी से धो दीजिए, जिससे कि ये पूरा जो पेस्ट लगा हुआ है वो निकल जाएगा। देख सकते हो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और एक ही बार में इतना अच्छा रिजल्ट है, अगर बहुत ज़्यादा भी दाग है ना तो आप देखना दो बार में ख़त्म हो जाएंगे। एक ही बार में मेरे यहाँ तो ये पूरी ये लाइन बनी हुई थी, आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ख़राब लग रहा था, वो सारा का सारा साफ हो चुका है। पहले ऐसा था और अब आप देख सकते हो कैसा है। देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आया है और वो भी घर की चीज़ों का यूज़ करके आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा वो मुझे पता चल सके। तो देखिए यहाँ पे हमने गर्दन के दाग तो पूरे के पूरे साफ कर लिए हैं। अब देखते हैं इसके हाथ के ऊपर या पैर के ऊपर कैसा रिजल्ट आता है और कैसे हमें इसे मैनिक्योर पेडिक्योर की तरह यूज़ करना है। तो देखिए पहले तो मैं इस तरीके से बस आपको लगा के दिखा रही हूँ। अगर आपको सिर्फ दाग के ऊपर लगाना है तो आप लगा सकते हो। हमारी जो उंगलियां होती ना वो जॉइंट के ऊपर भी आप देखना बहुत लोगों के बहुत ज़्यादा एक काला निशान बन जाता है, उसके ऊपर भी ये लागू होता है। बहुत अच्छे से वो दाग सारे साफ हो जाएंगे। ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको आपकी ग्लोइंग स्किन बनानी है, फेयर स्किन करनी है तो हफ्ते में दो बार आप ज़रूर लगाइए, बिल्कुल नेचुरल है, ज़रूर फ़ायदा होगा। और देखिए इस तरीके से पाँच मिनट मैंने लगा के रखा था। उसके बाद हल्की हल्की मसाज करते हुए हम इसे निकालेंगे और साफ पानी से धोएंगे।
सारी बारीकियां और डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर की है। फिर भी आपके कोई क्वेरीज है, क्वेश्चंस है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, जल्दी से जल्दी मैं उसके आंसर दूंगी। तो देखिए यहाँ पे किस तरीके से मैंने इसे मसाज करते हुए साफ़ कर दिया है और इससे ना आपके जो छोटे छोटे हेयर्स होते हैं ना, बाल होते हैं अनचाहे, वो भी निकल जाते हैं। फेस के ऊपर भी आप इसे आराम से लगा सकते हो, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। अब देखिए इसमें मैंने अच्छे से पानी से वॉश कर लिया। अब ड्राई हम हाथ को करेंगे और आप दोनों हाथ में फ़र्क देख सकते हो। रिजल्ट आपके सामने है, कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल पाँच मिनट में रिजल्ट मिलता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइए। चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।